Namaskar dosto, आपका स्वागत है आप ही के YouTube channel crypto baba पे। और आज हम बात करेंगे इंडियन बजट की और उसका क्या इफ़ेक्ट हुआ है मार्केट में, और क्या ये cryptocurrency का एंड होने वाला है या गवर्नमेंट की चुप्पी कुछ और कहती है इस बारे में। तो आइए शुरू करते हैं अपनी बातें। तो सबसे पहले जैसा कि एक न्यूज़ निकल के आ रही है कि आज के बजट में जेटली जी ने यह बोला कि जो cryptocurrency है वो लीगल टेंडर नहीं है। इसका सीधा सा मतलब ये है कि उसको एज एन करेंसी गवर्नमेंट नहीं मान रही है। इसका ये कदापि मतलब नहीं है कि अगर उसको लीगल टेंडर नहीं मान रही है तो इलीगल हो जाती है cryptocurrency. अभी भी गवर्नमेंट के हिसाब से ना वो लीगल है ना वो इलीगल है। ठीक है, जब तक गवर्नमेंट ये नहीं कह देती है वो इलीगल है तब तक इसके ट्रेड के ऊपर, इसके किसी भी चीज़ के ऊपर इसका कोई इफ़ेक्ट नहीं आने वाला है। दूसरी चीज़ है कि गवर्नमेंट ने आज बोला कि वो cryptocurrency को लीगल टेंडर नहीं मान रही है, लेकिन साथ साथ में उसने ये बोला कि जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है उसके इस्तेमाल के ऊपर वो कोई रोक नहीं लगाएगी। इसका ये मतलब है कि जो आने वाले टाइम में जो जैसा कि हम सुन रहे थे जियो वगैरह अपने प्रोजेक्ट लॉन्च कर रही हैं, या सहारा अपने प्रोजेक्ट लॉन्च कर रही है, या लक्ष्मी कॉइन आने वाली है, तो इन सब के ऊपर सीधी सी बात ये हो जाती है कि कॉइन से इसका सीधा सा मतलब ये रहेगा कि ये सारी टेक्नोलॉजीज़ आएंगी, ये किसी पर्पस को सॉल्व करेंगी। जैसे कि आप स्टार्टअप वर्ल्ड में देखते हैं कि जितने भी स्टार्टअप होते हैं या जितनी भी कंपनियां होती हैं वो कोई ना कोई प्रॉब्लम को सॉल्व कर रही होती हैं थ्रू डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़। ठीक है, तो गवर्नमेंट ये बोल रही है कि वो उन टेक्नोलॉजीज़ को उन प्रॉब्लम के सलूशन के लिए इस्तेमाल में वो कोई उसमें अड़चन नहीं बनेगी। लेकिन साथ साथ में जो ट्रेडिंग या as per as the coin की बात कर लें कि जैसे कि अभी हमारा जो नॉर्मल ट्रेडिंग मार्केट है हमारे, चाहे फॉरेक्स हो जाए चाहे वो अपने शेयर मार्केट हो जाए, उस हिसाब से ऐसी कोई संभावना फ़िलहाल एक साल के अंदर तो नहीं दिख रही है। ठीक है, इसके साथ साथ में ये जो न्यूज़ है ये है you your story की न्यूज़। इसके अंदर जो कमेटी बैठी थी उसके क्वेश्चन आंसर इसमें हुए हैं उन उनके साथ। तो इस कमेटी के जो मेंबर हैं उन्होंने इस चीज़ पे ये चीज़ बोली है कि एज़ फार एज़ अभी आ, ये जो करेंसी है इसका स्टेटस गवर्नमेंट ने अभी उसको रेड जोन में रखा है।
इसका ये मतलब होगा कि जो करेंसी है, cryptocurrency, उसको पेमेंट सिस्टम के लिए यूज़ नहीं करना है अभी। एज एन इंडियन गवर्नमेंट की बात करें तो उनका ये कहना है कि अभी उसको पेमेंट सिस्टम या उस मैकेनिज़्म में उसको इस्तेमाल के लिए गवर्नमेंट परमिट नहीं करेगी। ठीक है, उसकी जैसे जो वैल्यू लोग गोल्ड के और सिल्वर के रूप में दे रहे थे, तो सीधी सी बात है वो इस तरह से नहीं होगी। तो इसका असर क्या होगा? क्या एक्सचेंज जो अभी इंडिया में चल रहे हैं उसको बैन कर दिया जाएगा? तो गवर्नमेंट का कहना है कि एक्सचेंजेस को बैन नहीं किया जाएगा, उसको कैसे रेगुलाइज करना है वो देखना है गवर्नमेंट को। साथ साथ में ये भी चीज़ देखनी है कि जो cryptocurrency का इस्तेमाल है वो किसी गलत काम के लिए ना हो। अब इसके ऊपर मैं अभी डिटेल में बात करूंगा कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, क्यों गवर्नमेंट को इस तरह के फैसले लेने पड़े हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ है कि वर्ल्ड में क्या इसका असर गया है। वर्ल्ड में इसका असर ये गया है कि आज सारे के सारे कॉइन्स फिर से अपने नवंबर वाले स्टेटस पे चले गए हैं। दिसंबर में हाइप हुई थी मार्केट में, और जो हाइप हुई थी उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो अभी कुछ देर में मैं बना के डाल दूंगा, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, लेकिन वो दूसरे वीडियो में। तो खैर उसका असर ये पड़ा है कि वर्ल्ड को ये समझ में आया है, जो न्यूज़ निकल के उनके पास गई है कि इंडियन गवर्नमेंट ने cryptocurrency को बैन कर दिया है और इसके वजह से आज सारे के सारे जो करेंसीज हैं उनके प्राइस डाउन हो गए हैं। जैसा कि आप Bitcoin के ये लाइव ग्राफ को देख सकते हैं कि आज का ये पूरा का पूरा ग्राफ जो है ये आपको नीचे जाता हुआ दिख रहा है। तो Bitcoin के ऊपर इसका सीधा सा मतलब ये मान के चलिए कि इंडियन जो इन्वेस्टर्स थे वो इस प्लेटफॉर्म पर सबसे ज़्यादा थे। तो अभी तक जो कोरिया और चीन की लोग बात कर रहे थे, जहाँ तक मुझे लगता था पहले से कि इसमें सबसे ज़्यादा जो पैसा है वो इंडियन लोगों का ही लगा हुआ है। इनफैक्ट नवंबर दिसंबर की हाइप के बाद सबसे ज़्यादा पैसा इसमें इंडियन लोगों ने लगाया था। तो आज जो न्यूज़ निकली, जो budget आया और लोगों को उम्मीद थी इसके इससे कि शायद वो कुछ रेगुलाइज कर दें इस सारी चीज़ों को, तो उसको जब नेगेटिव असर गवर्नमेंट की तरफ से आया तो लोगों ने इसमें से पैसे निकालने शुरू कर दिए और इसकी वैल्यू अब बहुत ज़्यादा नीचे गिर गई है। अब बात करते हैं कि गवर्नमेंट ने भाई ऐसा किया क्यों है। गवर्नमेंट ऐसा इसलिए किया है क्योंकि बहुत सारी पॉन्जी स्कीम जो है, ठीक है, रातों रात करोड़पति बनाने की जो स्कीम आजकल निकली हुई है, चाहे वो अब मैं नाम लेके बोल रहा हूँ, चाहे वो एटीसी कॉइन हो, चाहे वो जीबी माइनर्स हो, या इस तरह एम कैप, इस तरह के जो कॉइन्स आई हैं, और भी कॉइन्स चल रही हैं जो रातों रात करोड़पति बनाने की बात करती हैं। आपने खुद ही देखा होगा अगर आप इन सारे कॉइन्स को लेके अभी ट्रेड कर रहे हैं या लेके रखा हुआ है और इस पर आपको विश्वास दिलाया गया था कि दो महीने के अंदर आपके दो रुपये को ये दो हज़ार रुपये में कन्वर्ट कर देंगे, तो ऐसा कुछ हुआ नहीं है। आप चाहे उनका कोई सा भी बिजनेस प्लान उठा के देख लीजिए, और जहाँ तक मैं यूट्यूब पे वीडियो देखता हूँ तो मुझे साफ तौर पे लोगों के लालच को भुनाने की स्कीम लगती है वो। जैसा कि अभी जीबी माइनर्स के जो भाई साहब हैं उनकी वीडियो मैं देख रहा था, तो वो एक दिन में दो दो तीन तीन सौ या चार चार सौ या कभी एक बार तो उनके वीडियो में उन्होंने क्लेम किया कि वो एक दिन में एक हज़ार Bitcoin को माइन करते हैं। तो भैया दुनिया में कोई भी ऐसा सेटअप कहीं पे भी नहीं लगा है जहाँ एक दिन में एक हज़ार Bitcoin माइन हो रही हो। तो सीधा सा मतलब यह है कि लोगों के लालच की वजह से लोगों ने अपना पैसा इस फ्रॉड स्कीम्स में लगाया और अपना पैसा गंवाया, और जब पैसा गंवाया तो वो पहुंच जाते हैं पुलिस के पास। पुलिस को क्योंकि अभी नॉलेज नहीं है, वो इस चीज़ को भेज देती है मिनिस्ट्री में इस तरह की कोई स्कीम्स आई हुई है, लोग प्रोटेस्ट करना चालू कर देते हैं और उसके बाद गवर्नमेंट को आखिर मजबूर हो गए कहना पड़ता है कि भैया आपने यहाँ जो पैसा लगाया वो वो इलीगल तरीके से ये लोग अपना बिजनेस करने की बात कर रहे थे और आपका पैसा इस वजह से डूबा है। तो अभी तक जो स्टेटस आया है कि इस जो cryptocurrency है, ठीक है, उसमें रातों रात करोड़पति अरबपति नहीं बना जा सकता है। आप अपने लालच को अगर कंट्रोल में रखते, अगर आप उनके बिजनेस प्लान को समझते, तो शायद आप लोग ये गलती कभी भी नहीं करते। ठीक है, आप बाज़ार में कोई भी इवेंट टू सब्जी भी लेने जाते हैं तो आप दस दुकान घूमते हैं, बेनिफिट खुद ही देखते हैं और उसके बाद तब जाके आप कोई परचेजिंग करते हैं। यहाँ पे जितने के जितने वादे होते हैं, ठीक है, वो कभी पूरे ही नहीं होते, चाहे वो एक्सचेंज बनाने के वादे हों, चाहे आपके पैसे को डबल करने के वादे हों। सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम होती है वो यूट्यूबर्स के थ्रू होती है। वो किसी भी कॉइन को, आईसीओ को ऐसे ही प्रमोट कर देते हैं, ठीक है, सिर्फ प्राइस को देखते हैं, भाई उनको पेड प्रमोशन मिल रहा है, उनको पैसे मिल रहे हैं अपने व्यूअर्स को बताने के लिए कि इतने ये कॉइन खरीद लो, ये आईसीओ में इन्वेस्ट कर लो, ये आ रहा है, ये अच्छा है। मैक्सिमम जो यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने जिन्होंने इसकी शुरुआत की है, उनका भी कहीं ना कहीं पैसा फंसा होता है या उनको भी कोई ना कोई प्रलोभन दिया ही जाता है, तो उनको फ़ायदे हो रहे होते हैं और वो आपको बता रहे होते हैं। आप उनमें इन्वेस्ट करते हैं, जब आप ठगे जाते हैं तो आप कंप्लेन करने पहुंच जाते हैं। तो ये सबसे बड़ा रीज़न रहा है कि आज जो budget aya है उसके अंदर cryptocurrency के टेक्नोलॉजी के ऊपर गवर्नमेंट पॉजिटिव रही है और इसको लीगल टेंडर मानने से मना कर रही है। तो आपको खुद ही सोचना पड़ेगा कि आपको किस हिसाब से इसमें आगे बढ़ना है। साथ साथ में मुझसे बहुत से लोगों ने बोला है और आ, कि क्यों ना हम लोग इस तरह का कुछ शुरू करें। तो इसके लिए एक छोटा सा सर्वे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो मैं कोशिश करूँगा कि आप लोग उस सर्वे को दीजिए, उसके बेसिस पे मैं एक एनालाइज करके आपको रिज़ल्ट बताऊँगा कि आखिर इंडियन कंज्यूमर इन्वेस्ट क्यों करता है। और इस वीडियो को मैं रीयूजेबल रखूँगा ताकि मैक्सिमम लोग इसको शेयर कर पाएँ और अपने चैनल्स पे डाल पाएँ। तो अभी के लिए इतना ही। और एज़ फार एज गवर्नमेंट ये इलीगल नहीं है, ये लीगल है, लीगल भी नहीं है, ये दो उन दोनों के बीच में है। और एक्सचेंजेस अभी बैन नहीं किए जा रहे हैं, सारे एक्सचेंजेस अभी लीगल हैं। और यही सारे अपडेट्स के साथ मैं इस वीडियो को ख़त्म करता हूँ। और आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाके उस सर्वे पे ज़रूर अपना फीडबैक दें। Thank you very much, have a nice day.